जब अबेदी सभी को आज हम बनाएंगे बीट्स के स्ट्रैप बनाएंगे उसके लिए हम मल्टिपल कलर्स के बीट्स रेंगे जो भी आपके पास अवेलेबल रहेगा वो आप ले सकते हो इसके लिए कोई चोईस नहीं है आपके मन पसंद के लेंगे डिफरेंट आपस ओ बी पूरा एंडिंग में चला जाएगा एंडिंग तो पहुझने के बाद आप उसके ऊपर एक नोट रेडी करेंगे नोट इसलिए कि जब आपके बीट्स के बाद जो हमने दागा इसमें कवर किया था वो भारना निकल जाए उसके लिए हम उसको पका करने के लिए एक तब ए जादा मिटर लिया तो भी चलेगा फिर उसको जो हमने नायलोन का धागा लिया था उसके साथ हम उसको टाई करेंगे एक नोट टाई करेंगे नोट टाई होने के बाद में फिर हम उसमें ना पाच बीट्स टालेंगे फर्स्ट वाइट कलर के वाइट कलर के बीट्स टालने वह बिट्स कलर के जो भी आपके पास ए आने बहुत और वैसे आप कर सकते हो फिर बाद में एससे हम आर्ट लाइंस एड़ी करेंगे पर लास्ट में हम क्या करेंगे जो भी हमारे तीन, दो, एक ऐसे एंडिंग में करतेंगे कर दिया है देखे मैंने किस तरह से किया है फिर जब हमारे तीन दो लास्ट के एंडिंग हो जाएगे वहां पर हम पर उसके ओपर भी हम नोट टाइ करेंगे फिर पापस उसको थोड़ा सा लाइटर से जला के हम उसको सील पैट कर देगे पर जो हमारे स्ट्रैप है उसके बाम गुलू लगाएंगे कि जब हम स्ट्रैप को खूले तो वह जो स्ट्रैप के थरू हमारे धागा भार ना निकल रहे है ऐसे करके मैंने दो स्ट्रैप्स पर मा दिये फिर बाद में वैसे दिख लिए जिमन किस तरह से इसको बनाया है और के ऊता है में दनारे ख़ुक लाया है घंगें नायलोन के धागे अगे नायलोन के धागे Film नोर लेह है जो थाने नाबस करें हैं paint कर दो यह श्तेटिय। को खैलेने नोचप निकले अगे माने करना कि वह दाना में किस तारह ऑंने सोर्ट दालना है कि एक दम जैसे आप उसको open and close करें तो फिर वो लोख हो जाए उस तरह से आपको डालना है तो फिर लास्ट में कट करके उसको वापस से लाइटर से सील पैक कर लीजिए एक बाद चेक कर लीजिए कि आपका जो हुक है वो अच्छे से पैक हुआ लास्ट में आप वापस एक ग्लू लगा दीजिए कि वो टाइटली पैक हो जाए वह पहनने से पहले बार उससे चेक कर लीजिए कि हुक टाइट है या नहीं है या स्लिप हो रहा है आपको कैसी लगी आपको मेरी वीडियो प्लीज कोफेंट कीजिए और शेयर कीजिए आप स्क्राइब